हेलो स्टूडेंट्स, मैं Ravi Kumar, lecturer computer science, GPC Dungarpur. आज की इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे characteristics of ASP.NET। C S तीन सौ पाँच डॉट नेट टेक्नोलॉजी में हम ASP.NET का इंट्रोडक्शन पढ़ चुके हैं। ए एस पी और ASP.NET में सिमिलरिटीज़ और डिफरेंसेस देख चुके हैं। अब कैरेक्टरिस्टिक्स देखेंगे ASP.NET के। ASP.NET मल्टीपल डिवाइसेज और मल्टीपल ब्राउजर्स को सपोर्ट करती है। ASP.NET में हम वेबसाइट्स बनाते हैं और ऐसी वेबसाइट्स जो किसी भी डिवाइस पर आप मोबाइल पर ओपन कर सकते हो, टैबलेट में कर सकते हो, डेस्कटॉप पर कर सकते हो, लैपटॉप पर कर सकते हो और किसी भी तरह का हार्डवेयर हो उस पर, किसी भी कंपनी का हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता, हर एक को सपोर्ट करेगा ASP.NET। और मल्टीपल ब्राउजर्स, आप इंटरनेट एक्सप्लोरर है, मोजिला फायरफॉक्स है, गूगल क्रोम है, ओपेरा है, किसी भी तरह के ब्राउज़र में आप इसकी वेबसाइट्स को ओपन कर सकते हो। ASP.NET is easy to deploy and configure. Deploy करने का मतलब क्या होता है, जब एक वेबसाइट या एक सॉफ्टवेयर हम बना लेते हैं, उसको बाद में उसको वर्किंग कंडीशन में लाने के लिए अपने को डेप्लॉय करना पड़ता है। कहीं पर सर्वर पर डेप्लॉय करेंगे हम वेबसाइट को और कॉन्फ़िगर करेंगे। हमने डेवलप तो कर लिया, लेकिन डेवलप करने से काम नहीं चलेगा, उसको डेप्लॉय करना पड़ेगा, तभी वो वर्किंग कंडीशन में आएगा। तो ASP.NET में जो वेब एप्लीकेशंस बनाते हैं, हम वेबसाइट्स बनाते हैं, उनको डेप्लॉय करना और कॉन्फ़िगर करना बहुत आसान होता है। कुछ नहीं करना होता, जस्ट अपना जो प्रोजेक्ट है उसको कॉपी पेस्ट करना होता है और अपना जो सर्वर है उस पर डॉट नेट फ्रेमवर्क है वो इंस्टॉल होना चाहिए पहले से। अगर वो पहले से इंस्टॉल है तो ईजीली हम इसको डेप्लॉय और कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। ASP.NET is completely based on object oriented model. तो ASP.NET है वो कम्प्लीटली ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल पर आधारित है। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल में क्या होता है, सब कुछ एक ऑब्जेक्ट होता है, हर एक चीज़ एक ऑब्जेक्ट के रूप में होती है। और ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड में हमें काम करने के लिए ज़्यादा डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है कि काम को कैसे करना है वो जानकारी होने की ज़रूरत नहीं है। हमें इतना पता होना चाहिए कि किससे काम करवाना है, क्या काम करवाना है, कैसे काम करना है, वो हमें जानकारी रखने की ज़रूरत नहीं है। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल को हम समझ सकते हैं गाड़ी के मॉडल से। अगर हम गाड़ी चलाते हैं तो हमें पता है हमें रोकना है तो ब्रेक अप्लाई करना है। अब ब्रेक के अंदर मैकेनिज्म क्या है, कैसे काम करता है, उसकी डिटेल में हमें जाने की ज़रूरत नहीं है। हमें पता है कि ये ब्रेक वाला लीवर है, उसको हम प्रेस करेंगे तो हमारी गाड़ी रुक जाएगी। तो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड वैसे ही है कि पर्टिकुलरली ये ऑब्जेक्ट है, इसको हम काम में लेंगे तो हमारा ये काम हो जाएगा। अब इंटरनली इसकी फंक्शनिंग कैसे हो रही है, हमें उससे कोई लेना देना नहीं होता है। ASP.NET हमें यह सुविधा देता है कि किसी भी डॉट नेट सपोर्टेड लैंग्वेज में कोडिंग कर सकते हैं। अब जैसे कि हमने वी बी डॉट नेट में भी देखा और A S P dot net में भी देख रहे हैं, तो डॉट नेट टेक्नोलॉजी में ये होता है कि विजुअल स्टूडियो में जो प्रोग्रामिंग करते हैं तो खूब सारी लैंग्वेजेस है जिनको ये सपोर्ट करता है डॉट नेट फ्रेमवर्क। तो A S P dot net में हम वी बी डॉट नेट में प्रोग्रामिंग कर सकते हैं, सी शार्प में कर सकते हैं, नॉर्मली इनमें करते हैं, बाकी और दूसरी लैंग्वेज में भी हम कर सकते हैं। तो ये मल्टीपल लैंग्वेजेस को सपोर्ट करता है, क्योंकि इसमें क्या होता है, सी एल आर होता है, कॉमन लैंग्वेज रन टाइम। तो हम किसी भी लैंग्वेज में कोडिंग कर रहे हैं, उनका हर एक कोडिंग का अलग-अलग कंपाइलर होता है, लेकिन जब उसके अंदर से जब को, कोड कंपाइल होने के बाद में इंटरमीडिएट कोड जो जनरेट होता है उसको बोलते हैं M S I L, Microsoft intermediate language. तो वो क्या होता है, वो सेम होता है। हम चाहे किसी भी लैंग्वेज में प्रोग्रामिंग करें, वो एम एस I L जो कोड जनरेट होगा वो सबका सेम जनरेट होगा। डॉट नेट फ्रेमवर्क इस तरह से तैयार किया गया है कि इसमें एक फंक्शनलिटी है वो दूसरी फंक्शनलिटी को डिस्टर्ब नहीं करती है। यही ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मॉडल होता है, उसका यही मतलब होता है। जो मॉड्यूल्स होते हैं इसके अंदर, तो एक मॉड्यूल को काम में ले रहे हैं तो उसकी जो फंक्शनलिटी है उसको दूसरे के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, सब इंडिविजुअली अलग-अलग काम करते हैं इसमें। ASP.NET is compiled not interpreted, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है इसका ASP.NET का कि ये कंपाइल्ड होती है, इंटरप्रीटेड नहीं होती है। स्टूडेंट्स, ज़्यादातर जो सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेजेस होती है वो इंटरप्रीटेड होती है, लेकिन ASP.NET एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर कंपाइलेशन होता है, इंटरप्रीट नहीं होता है। इंटरप्रीटर में क्या होता है, लाइन बाय लाइन को चेक किया जाता है। उससे क्या होता है कि टाइम बहुत ज़्यादा लगता है, परफॉर्मेंस बहुत स्लो हो जाती है। कंपाइल करने में क्या होता है कि एक साथ पूरा कोड कंपाइल होता है, उससे स्पीड बढ़ जाती है, परफॉर्मेंस अच्छी आती है। उसके बाद में और इसके जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो डायरेक्टिव्स है, यूजर कंट्रोल्स है, कस्टम कंट्रोल्स है, server controls, state management, error handling, security, performance.
डायरेक्टिव्स, हम डायरेक्टिव्स देखते हैं, डायरेक्टिव्स क्या होते हैं। डायरेक्टिव्स, डायरेक्टिव जैसे वर्ड से पता चल रहा है, डायरेक्टिव मतलब जैसे एक हम मूवी देखते हैं तो उसका क्या होता है, डायरेक्टर होता है। तो डायरेक्टर बताता है जो एक्टिंग करने वाले एक्टर्स होते हैं उनको कि किस तरह से उनको एक्टिंग करनी है। तो वो डायरेक्टर वो डायरेक्शन देता है और उसी के अकॉर्डिंग सारा काम होता है। तो यहाँ पर भी बिल्कुल वैसे ही हो रहा है कि डायरेक्टिव्स क्या होते हैं, स्पेशल इंस्ट्रक्शन होते हैं जो कि ये बताते हैं कि पर्टिकुलर जो पेज है वो ASP.NET के द्वारा कैसे प्रोसेस होगा। जैसे मोस्ट कॉमन डायरेक्टिव है वो less than percentage M percent page percentage, ये स्पेसिफाई करता है मैनी एट्रीब्यूट्स, जैसे कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कौन सी यूज करनी है हमें, तो वो स्पेसिफाई करेगा। इसी की तरह और भी दूसरे डायरेक्टिव्स होते हैं। यूजर कंट्रोल्स, यूजर कंट्रोल्स ऐसे कंट्रोल्स जिनको यूजर कंट्रोल करता है। These are created as markup files which usually contain static HTML pages. तो ये मार्कअप फाइल्स के द्वारा क्रिएट किए जाते हैं नॉर्मली HTML के अंदर। They are compiled when their containing pages are requested and stored in memory for later request. तो ये तभी कंपाइल किए जाते हैं जब उनकी ज़रूरत होती है और फिर मेमोरी के अंदर स्टोर कर लिए जाते हैं ताकि फ्यूचर के अंदर अगर उनकी ज़रूरत हो तो उनको काम में लिया जा सके। कस्टम कंट्रोल्स, अब यूजर कंट्रोल्स की जगह तरह ही कुछ कस्टम कंट्रोल्स भी होते हैं। वो क्या होते हैं, वो ASCX markup controls नहीं होते हैं। They have all their code compiled into DLL, dynamic link library files में उनका कंपाइल्ड कोड होता है और उनको कस्टमाइज किया जा सकता है। हम अपनी नीड के अकॉर्डिंग उनको कस्टमाइज कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं। सर्वर कंट्रोल्स, वेब फॉर्म्स के अंदर यूजर कंट्रोल्स के साथ साथ में सर्वर कंट्रोल्स भी हमारे पास अवेलेबल रहते हैं। These controls are objects that run when the page is requested and render markup to the browser. तो ये कंट्रोल्स जो होते हैं ये ऑब्जेक्ट्स होते हैं और ये तभी रन होते हैं जब पर्टिकुलरली वेब पेज है उसको रिक्वेस्ट किया जाता है, तो उसका एज ए रेस्पॉन्स है वो HTML के फॉर्म में ब्राउज़र के ऊपर भेज दिया जाता है।
Some web server controls are similar to familiar HTML elements such as buttons and text box. तो कुछ सर्वर कंट्रोल्स है वो सिमिलर होते हैं एच टी एम एल एलिमेंट्स की तरह, जैसे बटन्स है, टेक्स्ट बॉक्स है। State management, ASP.NET Web Forms include several options that help we preserve data on both a per page basis and application wide basis. तो इसमें स्टेट मैनेजमेंट को हम समझ सकते हैं, जैसे इसमें सेशंस आ जाते हैं, कुकीज आ जाती है। सेशन में क्या होता है कि हमने देखा कि एच टी एम एल प्रोटोकॉल है वो स्टेटलेस प्रोटोकॉल होता है, मतलब उसका हर एक पेज है वो इंडिपेंडेंट होता है। तो अब एक पेज से दूसरे पेज पर डेटा शेयर कैसे करना है वो हम सेशन के थ्रू करते हैं। और सेशन के और भी काफ़ी सारे यूजेज है। अगर हम कुछ टाइम तक किसी साइट पर इनएक्टिव रहते हैं तो हमारा सेशन आउट हो जाता है। देखा होगा हमने, जैसे I R C T C की साइट पर रेलवे की टिकट बुकिंग कराने जाते हैं या बैंक की साइट पर जाते हैं। नॉर्मली जिन साइट्स पर ज़्यादा लोड रहता है तो वहाँ पर अगर हमने कुछ टाइम तक इन, इन इनएक्टिव रहे तो हमारा सेशन आउट हो जाता है, लॉग आउट हो जाता है और हमें वापस लॉगिन करना पड़ता है। तो ये स्टेट मैनेजमेंट भी इसके अंदर ASP.NET में होता है काफ़ी अच्छे से। Error handling, error handling we can diagnose problems that occur in our web form applications. Debugging and error handling are well supported within ASP.NET. तो ASP.NET में जो डीबगिंग है और एरर हैंडलिंग है वो काफ़ी अच्छे से हैंडल किए जाते हैं। Web form so that our applications compile and run effectively, ताकि हमारा जो वेब फॉर्म्स हैं वो अच्छे से कंपाइल हो सके और इफेक्टिवली रन हो सके। तो पूरी इसके अंदर ASP.NET के अंदर हमारे पास सुविधा रहती है डीबगिंग की और एरर हैंडलिंग की। Security, ASP.NET Web Forms है अलाउ करते हैं हमें एड एक्सटेंसिबल पॉइंट्स, जिनको हम कॉन्फ़िगर कर सकते हैं और इनेबल कर सकते हैं, कस्टमाइज कर सकते हैं various security behaviours in the applications. Performance, web forms provide करते हैं गुड परफॉर्मेंस एंड अलाउ करते हैं हमें मॉडिफाई करने के लिए परफॉर्मेंस रिलेटेड पेज और सर्वर कंट्रोल प्रोसेसिंग को। State management, data access, application configuration, loading and efficient coding practice. तो स्टूडेंट्स, आज हमने इस वीडियो में पढ़ा कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ASP.NET. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम के पर्पज़ से भी, इसको अच्छे से तैयार करना है। Thank you.